Hey guys and welcome back to the channel once again अगर चैनल पर न्यू हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो because 12th class और 11th class है related सभी study material आपको इस चैनल के उपर मिल जाएगा और आपको हर एक concept को easily तरीके से समझाया जाता है तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं हमारा आज का topic है important diagrams for class 11th now class 11th के सासाथ मैंने class 12th के भी diagrams आपको प्रवाइट कर दिये हैं अगर आप उन students में सो जो की neat exam के लिए prepare कर रहे हो या फिर अपने aims examination के लिए prepare कर रहे हो और आपको नहीं पता है की important diagrams कौन से कौन से हैं किस diagram को आपको prepare करके जाना चाहिए और किस diagram को आप skip कर सकते हो तो ये वीडियो बिलकुल आपके लिए है इस वीडियो के description box में आपको मिलेगा एक pdf link नाओ ये pdf link किस सीज का है यह है important diagrams सभी chapters जो 22 chapters हैं biology के अंदर उन में से कौन से कौन से diagram important है आपके class 11 से उस topic के उपर ये वीडियो है तो आपको क्या करना है उन सभी diagrams को डाउनलोड करना है नाव क्या होता है कई बार NEET examination में या फिर आपका school examination हो वहाँ बर diagram फूस लिये जाते हैं अगर आपको diagram आता है that's very good now कई बार होता है कि आपको diagram नहीं आता है तो क्या होगा कि आपको इनसे यह help मिल जाएगी कि आपके सामने एक particular source है कि आपको सभी diagrams को नहीं सिर्फ इन diagrams को पढ़ना है तो आपको सिर्फ इन diagrams को prepare करना है इनकी labeling को लिख लिख कर देखना है मैं again repeat करती हूँ इनकी labeling को आपको लिख लिख कर देखना है separate notebook में और उसी के साथ साथ आपको इनको draw करना भी सिखना है इनको draw करना ज्यादा difficult नहीं है अगर आप 2-3 पर try करोगे अपने आपको हर एक diagram की labeling है हर एक diagram को जो तरीका है उसको बनाने का वो आपको रट जाना चाहिए okay so I hope आपक examination के अंदर जिसके लिए बच्चे काफी जादा scared होते है ठीक है वो डेरे हुए है कि वो neat examination कैसे करेंगे now theory portion होगे आपका लेकिन biology आप सभी चानते है 360 marks की आती है और उस 360 marks के अंदर आपको कई question ऐसे मिलेंगे जो कि diagram based होंगे कई question ऐसे मिलेंगे जो NCRT से direct उठाय होए question हो around 80 to 90% जो question होते हों NCRT direct होते हैं जिन में से मैं सिर्फ और सिर्फ बात करूंगी diagram based की तो आपको ऐसे questions इन diagram के मदद से आपके solve हो पाएंगे जो कि diagram based होंगे सभी diagrams बहुत important है सभी की PDF फाइल नीचे description box मेंने दे दी है प्लीज आगा check करो और download करो और अपनी preparation में लग जाओ concept map मैंने provide कर दी है class 12 के सभी और class 11 की अभी काम चल रहा है ताकि आपको neat examination में help मिल सके तो उसके उपर भी काम चल रहा है आपको जल से जल मिल जाएगा thank you so much अगर वीडियो पसंद आयो तो like करना friends के साथ share करना और channel पर new हो तो subscribe हो जाओ आगे आने वाली neat और aims के लिए ऐसी ही ट्रिक भरी वीडियो के लिए thank you so much have a good day bye bye